हेलो एवरीबॉडी, कैसे हो आप सब? I hope you guys are doing good. तो बेटा सबसे पहले I want to take a moment and really thank and congratulate वो बच्चे जो कि स्टार्टिंग से हमारे साथ रेगुलर रह रहे हैं ना। तो I am so proud of you all. आप लेक्चर्स भी कर रहे हो, कुछ हैं बच्चे जिनको मैं देख रही हूँ वो लगातार लेक्चर भी कर रहे हैं और डेली हर क्वेश्चन प्रैक्टिस ले रहे हैं, पी वाई क्यू भी, Exemplar भी, टॉप हंड्रेड भी, हर एक चीज़ की इंपॉर्टेंस समझ रहे हैं और अभी रेगुलर रह रहे हैं। ट्रस्ट मी, जो बच्चे अभी रेगुलर रह रहे हैं उनको एंड में बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है, है ना। अगर आप अभी भी थोड़े से नॉट सीरियस मोड में हो कि एंड में कर लेंगे तो बेटा एंड वाली चीज़ बहुत डिफिकल्ट हो जाती है, पैनिक का माहौल क्रिएट होता है। अभी भी मैं आप लोगों को एक रिमाइंडर देना चाहूँगी कि स्टार्ट कर दो, जितनी जल्दी हो सकता है स्टार्ट कर दो। Amazing series NEET endgame आपकी चल रही है, जिन्हें नहीं पता मैं बता देती हूँ, पूरा लेक्चर वन शॉट में आप आनंद सर के साथ करते हो और इस चैनल NEET Question Bank पे हम लोग क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं। तो आपको क्या चाहिए, एक दिन में आपका चैप्टर मतलब once and for all done हो जाता है। तो इसका भरपूर यूज़ करो, अपना इनपुट दो। हम लोग तो आपको डेडिकेटेडली पढ़ा ही रहे हैं, बस जितना हो सके इस चीज़ का यूज़ करो और फाइनली अपना सारा प्रिपरेशन अभी अच्छे से कर लो, है ना। तो लिविंग वर्ल्ड आप लोग कर चुके हो, Biological classification आप पढ़ चुके हो। हम यहाँ पर क्या करेंगे, Biological classification के क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे या Exemplar हम लोग मिलकर सॉल्व करेंगे, ठीक है। Exemplar आपके वही एनसीईआरटी की बैक एक्सरसाइजेस में एनसीईआरटी गिवन क्वेश्चंस होते हैं एंड ऑफकोर्स हमारा पेपर एनसीईआरटी बेस्ड बनता है, तो ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। बेसिक लेवल पे हमें बता देते हैं कि एटलीस्ट एनसीईआरटी हमारी क्लियर हुई है या नहीं। तो I really want you all to make sure कि एटलीस्ट इसमें आप लोग हंड्रेड परसेंट स्कोर करो, है ना, क्योंकि हम एनसीईआरटी बेस्ड ही तो पढ़ते हैं। तो try your best, silly mistake मत करना। क्वेश्चन शुरू करते हैं, मुझे हंड्रेड परसेंट स्कोर चाहिए आप सभी से। तैयार हो? तैयार हो? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, चलो शुरू करते हैं। Again before we begin ahead बच्चे, जो लोग यूट्यूब पे इनफ मोटिवेटेड फील नहीं करते और आपको एक ऐसा प्लेटफॉर्म चाहिए जो आपको फोकस्ड लर्निंग मिले, आप डिस्ट्रैक्ट ना हो, तो आप प्लस सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। Doctor Anand Mani himself and the entire team, हम सब आपको वहां पर भी पढ़ाते हैं। तो वो प्लेटफॉर्म भी उन बच्चों के लिए अवेलेबल है जो कि यहाँ पर यूट्यूब पे थोड़ा डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं और मोटिवेटेड इनफ नहीं है, ठीक है। आपको वहाँ पर लाइव टेस्ट मिलेंगे, स्टडी मटीरियल मिलेगा, पूरा स्ट्रक्चर्ड कोर्स मिलेगा, वन ऑन वन मेंटोरशिप मिलेगी, सब चीज़ें अवेलेबल। बस एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, जब भी आप सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं आपको आनंद कोड यूज़ करना है ताकि जो भी मैक्सिमम डिस्काउंट है आप अवेल कर सको। कोई डाउट है तो आप लोगों के लिए ये हेल्पलाइन नंबर है जहां पर आपको हर किस्म की हेल्प मिलती है। जो बच्चे हमारे साथ यहाँ पर NEET Endgame में तैयारी कर रहे हैं, इस सीरीज़ को फॉलो कर रहे हैं, और अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो किस चीज़ का वेट कर रहे हो, फटाफट ज्वाइन कर लो। T dot M E slash NEET endgame को ज्वाइन कर लो। जो भी आपका पीडीएफ है इस Exemplar का, पीवाईक्यू का, लेक्चर का, सब आपको वहाँ पर मिलता है। पूरा स्टडी मटेरियल आपको वहाँ पर मिलता है, क्वेश्चंस मिलते हैं, तो ज्वाइन कर लो, पूरा बेनिफिट उठाओ इस चीज़ का, है ना। और अब तो हमारे पास ऑफलाइन सेंटर्स भी आपके लिए सारे प्लेटफॉर्म खुले हैं, बस पूरा यूज़ कीजिए और अपनी प्रिपरेशन को स्ट्रॉन्ग कीजिए, अपनी पढ़ाई को अच्छा करिए, है ना। चलो शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। आ जाओ, अब फटाफट से मुझे आंसर देने लग जाओ और मैं चाहती हूँ कि सब लोग सही आंसर देंगे, कोई सिली मिस्टेक नहीं करेगा, ठीक है। हाँ, रीड करने दो क्वेश्चन क्या है। पहला question, all eukaryotic unicellular organism. बहुत सिंपल, सारे यूनिसेलुलर यूकैरियोट किसमें आते हैं, क्या बता दिया एनसीईआरटी हमें, कौन सी किंगडम, प्रोटिस्टा। आंसर क्या हो जाएगा, बहुत बढ़िया, प्रोटिस्टा, सिंपल। आगे चले, चलो।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आ रहा है? द फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन हमने पढ़ा टू किंगडम से लेकर फाइव किंगडम तक। फाइव किंगडम बहुत इंपॉर्टेंट है, साइंटिस्ट का नेम हमने अच्छे से पढ़ा है, बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं जो भी बच्चे ये आंसर दे रहे हैं। आंसर क्या होगा? R H Whittaker. Two kingdom classification किसने दिया था? लीनियस ने दिया था। थ्री किंगडम किसने दिया था? हैकल ने दिया था। फोर किंगडम किसने दिया था? कॉपलैंड ने दिया था। और फाइव किंगडम जिनसे बहुत ज्यादा क्वेश्चन बनता है, विटेकर ने दिया था। बहुत बढ़िया, अमेजिंग। आगे चले, चलो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number three, organisms living in salty area. बेटा सॉल्टी एरिया, इस सॉल्टी वर्ड से क्या एसोसिएटेड होता है? हेलो। और फाइल मतलब क्या होता है? लविंग, है ना, सॉल्ट लविंग। तो सॉल्टी एरियाज में कौन रहेंगे? हेलोफाइल्स रहेंगे। मिथेनोजेंस कहाँ रहते हैं? मीथेन प्रोड्यूसिंग मार्शी एरियाज में रहते हैं। थर्मो एसिडोफिल्स कौन होते हैं? हाई टेम्परेचर और एसिडिक कंडीशन में रहते हैं। और ये हार्श कंडीशन में रहने वाले को हम किसमें अलग से पढ़ते हैं, किस कैटेगरी में अलग से पढ़ते हैं? आर्की बैक्टीरिया। बहुत सही है ना, आर्की बैक्टीरिया में पढ़ते हैं। उसमें से एक एग्जाम्पल हमारे पास आता है, किनका आता है? हेलोफाइल्स का आता है, जो सॉल्टी एरिया में रहते हैं। बहुत बढ़िया, आंसर हो जाएगा बी, राइट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Question number four, naked cytoplasm, multinucleated and saprophytic. बच्चे नेकेड साइटोप्लाज्म, नेकेड वर्ड हम कब कहते हैं? जब आप बैक्टीरिया के लिए डीएनए को नेकेड डीएनए कहते हो, उसका मतलब होता है उसके बाहर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की कवरिंग नहीं है, तो वो डीएनए नेकेड है। साइटोप्लाज्म को नेकेड कब कहते हो? जब सेल वॉल की कवरिंग ना हो। तो बैक्टीरिया के पास, मोनेरा के पास तो होता है सेल वॉल, वो तो नेकेड साइटोप्लाज्म नहीं है। प्रोटिस्टा में आपके पास स्लाइम मोल्ड्स आते हैं जिनके पास सेल वॉल नहीं होती, आप जानते हो, तो ये एक ऑप्शन हो सकता है। फंजाई के पास सेल वॉल होती है, काइटिन की बनी हुई नहीं हो सकता। और यहाँ पर आपको स्लाइम मोल्ड्स खुद दिए हुए हैं, तो आंसर क्या हो जाएगा? स्लाइम मोल्ड्स हो जाएगा। अगर स्लाइम मोल्ड नहीं होता ना बच्चे ऑप्शन में, तब आपको प्रायोरिटी लेनी होती, तो फिर भी हम टिक कर सकते थे प्रोटिस्टा को, क्योंकि स्लाइम मोल्ड किसकी क्लास है? प्रोटिस्टा किंगडम के अंदर ही तो आता है। लेकिन यहाँ पर हमें स्लाइम मोल्ड गिवन है, तो आंसर क्या होगा? स्लाइम मोल्ड। बहुत बढ़िया, आंसर क्या होगा? स्लाइम मोल्ड। स्लाइम मोल्ड्स के पास सेल वॉल नहीं है, लेकिन जब वो स्पोर फॉर्मेशन करते हैं तो उनके स्पोर के पास ट्रू सेल वॉल होती है, एनसीईआरटी लिखती है, इनके खुद के पास सेल वॉल नहीं है। आंसर क्या होगा? Slime moulds, multinucleated and saprophytic, dead पे डिपेंड करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number five, an association between roots of higher plants and fungi. बता दो, दो एसोसिएशन पढ़ी है इस चैप्टर में, एक पढ़ा है आपने एल्गी और फंजाई के बीच में, एक पढ़ा है आपने fungi and roots of higher plants के बीच में। बिल्कुल सही आंसर आप सभी दे रहे हैं, क्या हो जाएगा? माइकोराइजा। क्या हो जाएगा? माइकोराइजा। सिम्बायोटिक एसोसिएशन एक दूसरे पर डिपेंडेंट है, है ना। चले आगे चले, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आ रहा है six, a dikaryon is formed when. Dikaryon मतलब एक ऐसी स्टेट जिसमें दोनों न्यूक्लियस हैं, है ना। फंजाई जब मैं आप लोगों को पढ़ाती हूँ, फंजाई जब हम लोगों ने पढ़ा, हमने अच्छे से पढ़ा कि सबसे पहले दो अलग अलग मेटिंग टाइप का सेल का फ्यूजन होगा, पहले प्रोटोप्लाज्म का फ्यूजन होगा, तब उस स्टेट में दोनों के न्यूक्लियस फ्यूज नहीं हुए तो डाइकैरियोटिक स्टेज देखने को मिली, फिर न्यूक्लियस फ्यूज होते हैं, है ना। तो मियोसिस अरेस्ट हुआ नहीं, मियोसिस का कोई लेना देना नहीं है। दो हैप्लॉइड सेल थे वो बस इमीडिएटली फ्यूज नहीं किए, सेल का प्रोटोप्लाज्म तो फ्यूज कर गया बट उनका न्यूक्लियस फ्यूज नहीं किया, वो सेल इमीडिएटली फ्यूज नहीं किए, तब आपको ये डाइकैरियोटिक स्टेज देखने को मिलती है। साइटोप्लाज्म तो फ्यूज हो गया तभी तो आपको डाइकैरियोटिक स्टेज देखने को मिल रही है ना, ये गलत हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा।
आंसर हमारे पास क्या आ जाएगा? बी। जो भी बच्चे बी आंसर दे रहे हैं बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं। इसके एग्जाम्पल में हम लोग क्या पढ़ते हैं, कौन कौन सी क्लासेस को पढ़ते हैं? हम पढ़ते हैं एस्कोमाइसिटीज, बेसिडियोमाइसिटीज, ड्यूटीरोमाइसिटीज। इन तीनों में ही इमीडिएटली फ्यूजन नहीं होता तो ये डाइकैरियोटिक स्टेज देखने को मिलती है। लेकिन फाइकोमाइसिटीज में इमीडिएटली फ्यूजन हो जाता है, तुरंत न्यूक्लियस फ्यूज कर जाते हैं तो डाइकैरियोटिक स्टेज देखने को नहीं मिलती, है ना। इतना समझ में आया हमें? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो, जिन्होंने आज का लेक्चर लगाया होगा उनको तो वैसे ही कंफ्यूजन नहीं आया होगा इसमें, बट बाकी सबके लिए मैं बता देती हूँ, है ना। नेक्स्ट देखते हैं क्या टर्मिनोलॉजी यूज्ड है। कंटेजियम वाइवम फ्लूइडम किसने प्रपोज किया था? Biological classification चैप्टर में वायरस वाला पोर्शन साइंटिस्ट के नेम गिवन है और सब इंपॉर्टेंट है, उनसे क्वेश्चन आता है। जैसे वायरस की डिस्कवरी डीजे इवानोव्स्की ने दी थी, फिर ये कॉन्टेजियम वाइवम फ्लूइडम एम डब्ल्यू बिजरनिक ने दिया था। उसके बाद एक और चीज पढ़ते हैं, वायरस को क्रिस्टलाइज किसने किया था, तो डब्ल्यू एम स्टैनली का नाम आता है तब। तो ये कुछ साइंटिस्ट है जो आपको अच्छे से याद होना चाहिए। मैं यहाँ पे फिर से आप लोगों के लिए स्टार मार्क कर दे रही हूँ, ऐसे क्वेश्चंस को हम लोग अच्छे से याद रखेंगे, रखेंगे ना। बहुत बढ़िया, आप सबने बिल्कुल सही आंसर दिया। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट पे, association between mycobiont and phycobiont. Again दूसरा एसोसिएशन जो आपने इस चैप्टर में पढ़ा था, माइकोटा बेटा फंजाई को रिप्रेजेंट कर रहा होता है ना, और फाइकोबायोंट एल्गी को रिप्रेजेंट कर रहा होता है। और इनके बीच में जो एसोसिएशन आप लोगों ने पढ़ा है, कौन सा पढ़ा है? लाइकन, जो पोल्यूशन इंडिकेटर्स होते हैं। एनसीईआरटी के ही डायरेक्ट स्टेटमेंट्स हैं और इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बहुत बढ़िया, जो लोग सी आंसर दे रहे हैं बहुत बढ़िया, एकदम सही आंसर दे रहे हैं आप लोग। नेक्स्ट देखते हैं question number nine, difference between virus and viroid. मैंने आपको पढ़ाया था कि जब ये ओइड वर्ड आता है इसका मतलब होता है लाइक, जस्ट लाइक, एकदम सेम नहीं बट सिमिलर टू, कुछ डिफरेंसेस होंगे। तो वायरस और वायरॉइड में क्या डिफरेंस थे? पहला डिफरेंस, आपके वायरस के पास एक प्रोटीन कोट और अंदर जेनेटिक मटेरियल है, वायरोइड के पास ये प्रोटीन कोट नहीं होता। पहला डिफरेंस ये, बिल्कुल सही बात है। दूसरा, जो जेनेटिक मटेरियल भी है, जो आरएनए प्रेजेंट है, वो लो मॉलिक्यूलर वेट का होता है वायरोइड्स में। वायरोइड्स में आरएनए कैसा होता है? लो मॉलिक्यूलर वेट का होता है, है ना। Presence of low molecular weight RNA in virus but absent in viroids. तो बच्चे यहाँ पे क्या लिखा है, दोबारा से रीड करते हैं। Presence of low molecular weight RNA in virus, low molecular weight होता है बट वो वायरोइड का होता है, वायरस का नहीं होता। तो ये स्टेटमेंट तो गलत हो जाएगा हमारे पास। बोथ ए एंड बी हो नहीं सकता, नन ऑफ द अबव हो नहीं सकता। आंसर हमारे पास क्या हो जाएगा? ए, क्योंकि हम क्या कहते हैं, वायरस के पास जो प्रोटीन कोट है वो वायरोइड के पास नहीं है। लो मॉलिक्यूलर वेट अगर यहाँ पर वायरस की जगह वायरोइड लिखा होता तब ये करेक्ट होता। आंसर क्या होगा? ए। आंसर क्या होगा? ए, है ना। चलो नेक्स्ट पे चलते हैं question number ten, with respect to fungal sexual cycle. हमने बहुत अच्छे से सबका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन डिस्कस किया फंजाई में। आपको करेक्ट सीक्वेंस बताना है, हमने क्या सीक्वेंस पढ़ा है। सबसे पहले, सबसे पहले मियोसिस नहीं हो सकता, सबसे पहले मियोसिस नहीं हो सकता, ये दो ऑप्शन तो ऐसे ही एलिमिनेट हो जाएंगे। स्टार्ट होता है सेल के फ्यूजन में सबसे पहले प्लाज्मोगेमी होने से, प्रोटोप्लाज्म का फ्यूजन होता है, फिर उसके बाद न्यूक्लियस का फ्यूजन होता है कैरियोगेमी, और जब जाइगोट बन जाता है तो जाइगोट में क्या होता है, मियोसिस होता है। आंसर क्या आएगा? सी। बिल्कुल, जो बच्चे ए आंसर कर रहे हैं, बच्चे आप लोग गलत आंसर कर रहे हो, आंसर होगा सी। पहले कैरियोगेमी नहीं होती ना, पहले तो प्लाज्मोगेमी होगी फिर कैरियोगेमी होगी।
आंसर क्या आएगा? सी। आंसर क्या आएगा? सी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन। वायरसेस क्या है? Non cellular organism but they can replicate themselves once they infect the host cell, है ना। होस्ट के बाहर ही ए सेलुलर है, जिंदा कब होते हैं? जब होस्ट के अंदर आते हैं तब रेप्लिकेट करते हैं अपने आप को। To which of the following kingdom do virus belong? Virus किस किंगडम को बिलोंग करता है? आप जानते हो ये ए सेलुलर ऑर्गेनिजम्स जिनके बारे में ये भी डिबेट है कि ये लिविंग भी है या नहीं, इनको हम किसी किंगडम में नहीं डालते, इनको हम किसी किंगडम में नहीं डालते, इसीलिए आपके चैप्टर में इन्हें हम एंड में अलग से पढ़ते हैं। ये ना मोनेरा है, ना प्रोटिस्टा है, ना फंजाई है, ये किसी किंगडम का पार्ट नहीं है, है ना। आंसर क्या होगा? डी। बेचारों को कहीं जगह नहीं दी, बिल्कुल आंसर क्या होगा? डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, फाइकोमाइसिटीज की बात कर रहे हैं। फाइकोमाइसिटीज के मेंबर्स एक्वेटिक हैबिटेट में होते हैं, होते हैं। डिकेइंग वुड पे मिलते हैं, मिलते हैं। मॉइस्ट एंड डैम्प प्लेसेस में होते हैं, होते हैं। ऑब्लिगेट पैरासाइट है प्लांट पे है, एल्ब्यूगो आपका मस्टर्ड पे डिसीज करता है। इनफैक्ट ये डायरेक्ट लाइन एनसीईआरटी की है, जो एक लाइन है उसको चार ऑप्शन में बांट दिया, तो आंसर क्या होगा? ऑल ऑफ द अबव, सारे ही करेक्ट है यहाँ पे। आंसर आपके पास क्या हो जाएगा? All of the above. Next question पे चले, चलो देखिए बच्चा, इतने ही क्वेश्चंस थे, छोटे छोटे से चैप्टर है आपके लिविंग वर्ल्ड और बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन। एटलीस्ट इसमें आप लोग मेक श्योर करें कि गलती ना हो। बहुत सारे बच्चे सही आंसर्स दे रहे थे, कुछ की सिली मिस्टेक्स थी, but I am hoping maximum ने हंड्रेड परसेंट स्कोर किया होगा। फटाफट से मुझे चैट सेक्शन में बता दो कि मैम हमने हंड्रेड परसेंट स्कोर किया, और जिन्होंने नहीं किया हम बेटर कोशिश करेंगे। लगे रहो, पीवाईक्यू भी सॉल्व करो, टॉप हंड्रेड भी सॉल्व करो, तब तक प्रिपरेशन कंप्लीट नहीं होगी, है ना। तो थैंक यू सो मच, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जहां पर हम एक नए चैप्टर के Exemplar डिस्कस करेंगे। Thank you, see you soon.